मेधा पाटकर हो, चाहे वो बिल्किस बानो हो, चाहे वो चंद्रशेखर रावण हो, क्या आपको लगता नहीं है मौका तो आपने दिया? अब चौके छक्के तो ये मारेंगे।
अमीश जी ये बताइए, जिनका बल्ला कब से टूट के अलग हो चुका है वो चौके छक्के कैसे मारेंगे? और खैर चौकों और छक्कों की बात रहने देते हैं। सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि देखिए, ये संवेदनशील एक सरकार है और आज भी चर्चा हुई है और बड़ी गहरी चर्चा हुई है। और किसान हमारा सम्मान है, हमारे भाई हैं, उनकी कोई भी बात होगी उस पर चर्चा होगी। और जहां तक उनके सम्मान की रक्षा है तो श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा है कि वो उनका सम्मान कभी कम नहीं हो सकता, हम अडिग खड़े रहेंगे। लेकिन आप मुझे बताइए कि यहां कोई भी व्यक्ति जो विरोध कर रहा है तीनों कानूनों का, जब मेरी बारी पूरी हो जाए उनसे पूछ लीजिएगा कि तीन बिंदु क्या है विरोध के, ये बता दें। इन तीन एक्ट के।
उन्होंने बता दिया, मैं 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 बता देता हूं, राहुल गांधी कह रहे हैं ये तीनों कानून वापस होने चाहिए। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने भी आज यही बात बोली।
अच्छा
उनका राहुल गांधी ने बोला है कि इससे कम कुछ भी होगा तो वो किसानों के साथ विश्वासघात होगा।
चलिए, मैं ठीक है, तो सबसे पहले तो
दिग्विजय सिंह लिख रहे हैं कि मोदी जी अब तो अपनी जिद छोड़ो, ये कानून वापस ले लो, अब तो बादल साहब ने भी अपना अवार्ड वापस कर दिया है।
चलिए मैं एक एक करके थोड़ा समय दे दीजिएगा,
अभी तक आप समस्या ही नहीं समझे कि समस्या क्या है।
मैं आपको बताता हूं समस्या क्या है।
किसान दिल्ली तक पहुंच गया है।
समस्या क्या है कि देखिए, कांग्रेस हमेशा कमीशन खोरी करता है।
या BJP समझना नहीं चाह रही समस्या क्या है Guarav Bhatia.
सुनिए अमित जी, समस्या मैं आपको बताता हूं। कांग्रेस पार्टी है चोरी की, भ्रष्टाचार की, कमीशन खोरी की, और ये तीन कानून क्या,
यहां किसानों की बात हो रही है, कांग्रेस पार्टी चोर होगी, भ्रष्टाचार होगी, उसकी बात बाद में करिएगा। किसान पे बताइए, किसान पे मुझे बताइए कि क्या आप डिमांड समझे कि अभी तक नहीं समझे?
मैं किसानों की ही बात कर रहा हूं, मैं किसानों की, मैं आपको बताता हूं, मेरी बात पूरी हो जाए, हर लाइन पे मत टोकिए, इतनी ही गुजारिश कर रहा हूं।
जी।
Amish Devgan जी जो एस एंकर है पूरे भारत के, सबसे पहले ये, ये तीन कानून क्या करते हैं?
जी।
पहले किसान केवल मंडी में अपना अनाज बेच सकते थे, ये एक विकल्प पैदा करते हैं, एक और बाजार मिलेगा, इससे किसी को आपत्ति नहीं हो सकती। दूसरी बात, एमएसपी की करी न्यूनतम समर्थन मूल्य 2006 से 2014 तक स्वामीनाथन जी की सिफारिश थी एमएसपी डेढ़ गुना करो, नहीं लागू हुआ। जब मोदी जी आए तब लागू हुआ। स्वामीनाथन जी बड़े एक्सपर्ट हैं, उन्होंने भी तारीफ करी। तीसरी बात, किसान का सम्मान, किसान की पहचान उसकी जमीन होती है। आप इसी एक्ट का सेक्शन 8 और सेक्शन 15 पढ़िएगा, जो एक्ट है वो क्या कहता है? पहली बात, किसान की जमीन पे कोई करार नहीं हो सकता है, वो नल एंड वॉइड है, वो कानून के तहत जो है गलत होगा।
जी।
दूसरी।